आज जो <clears throat> बात मैं आप सब लोगों को सिखाना चाहता हूँ, इसका जो कनेक्शन है ये पिछले 4 हफ्ते जो हमने आपको प्रार्थना के विषय पे सिखाया था। कितने लोगों को याद है प्रार्थना के विषय पे सीखा था हमने कि लगातार प्रार्थना करनी है, प्रार्थना करते रहो, प्रार्थना छोड़ना नहीं है, प्रार्थना करते रहना है। लेकिन आज जो मैं बात आपको सिखाने वाला हूँ, शायद ये आप में से बहुतों के जीवन को सही करने के लिए बहुत लाभदायक होगा। बहुत बार मैं आपको अभी बताता हूं, जो मैं बात बताने वाला था बीच में, मैं आपको बताता हूं, बहुत बार आपकी जिंदगी में परमेश्वर के काम नहीं हो रहे हैं क्योंकि आप अपनी जिंदगी में जिम्मेदार नहीं हैं। परमेश्वर के काम, चमत्कार, मैं क्या बोल रहा हूं, क्या चीज है सर बोलो, क्या चीज, कौन सी बात? चमत्कार, परमेश्वर के काम बहुत बार आपकी जिंदगी में नहीं हो रहे हैं क्योंकि आप अपनी जिंदगी में जो आपको करना है उसके प्रति आप लोग जिम्मेदार नहीं हैं। आपका जीवन एक्शन का जीवन नहीं है, आपके जीवन में वो काम नहीं है जो काम आपको करना है। और इसलिए आज मैं प्रार्थना और एक्शन, प्रार्थना और कार्य, प्रार्थना और काम का जो संतुलन है उसके बारे में एक बड़ा अच्छा वचन हम बाइबल में देखते हैं जो मैं आज आपको सिखाना चाहता हूं। पिछले 4 हफ्ते मैंने आपसे कहा प्रार्थना करो, प्रार्थना करो, प्रार्थना करो, प्रार्थना करो। आज मैं आपसे कहना चाहता हूं प्रार्थना करो लेकिन काम भी करो। आपकी जिंदगी सक्रिय जीवन आपका होना चाहिए, सक्रिय जीवन। सुस्त लोग परमेश्वर को ना चाहिए, ना परमेश्वर सुस्त लोगों को इस्तेमाल करता है। बहुत बार हमें लगते हैं कि मेरी जिंदगी की सारी समस्याओं के लिए मैंने प्रार्थना कर ली, मैंने 3 दिन की फास्टिंग कर ली है, अब प्रभु करेगा। जब आप अपने जीवन में परमेश्वर के कामों को होने के लिए प्रार्थना करते हो और फास्टिंग भी करते हो और लगातार करते हो, तब भी कुछ ना कुछ काम है, कुछ ना कुछ जिम्मेदारी है जो आपके जीवन में जो आपको निभानी है अगर आप कामयाब होना चाहते हो तो। अगर आपको थोड़ा सा अजीब लग रहा है मेरी बातों को सुन के, तो जैसे जैसे आप वचन सुनेंगे, प्रभु का वचन आपको सब कुछ साफ साफ समझाएगा जो बात मैं आज आपसे करने जा रहा हूं। Prayer and action go hand in hand. प्रार्थना और जिम्मेदारी दोनों मिलकर काम करते हैं। हालेलुया। प्रार्थना और कितने लोगों के, सब लोगों के पास गला ठीक, सबको गला ठीक है? प्रार्थना और प्रार्थना और जिम्मेदारी दोनों मिलकर काम करते हैं। उनमें से प्रार्थना पहले है, उनमें से प्रार्थना निरंतर काम के साथ भी होनी चाहिए, लेकिन जरूर प्रार्थना के साथ जिम्मेदारी निभाना भी बहुत बहुत जरूरी है। और बहुत बार हमारी जिंदगी में परमेश्वर के वादों को हम डिले कर देते हैं। जो वादा परमेश्वर ने हमसे किया है, जो भविष्यवाणी हमने पाई है, जो वचन हमने सुना है, प्रभु की आवाज जो हमने सुनी है, कभी कभी हम हमारे इनएक्शन की वजह से, मतलब हम अपनी जिम्मेदारी को निभा नहीं रहे हैं, और उस वजह से परमेश्वर की आशीष हमारी जिंदगी में हम खुद आगे आगे धकेलने लगते हैं। जो वादा परमेश्वर का जो वादा मेरी जिंदगी में इस साल पूरा होना चाहिए था, शायद मेरी वजह से वो वादा अगले साल तक चला गया, क्योंकि मैं जिम्मेदार नहीं रहा। अगर पवित्र आत्मा आप लोगों से बात कर रहा है तो मुझे मालूम है आप जानते हैं मैं इस समय किन लोगों से बात कर रहा हूं। परमेश्वर का जो वादा आपके लिए इस साल पूरा होना था और पूरा नहीं हुआ, वो इसलिए नहीं कि परमेश्वर अपने वादों को भूल गया, वो इसलिए कि आपने अपनी जिम्मेदारी को नहीं निभाया। परमेश्वर अपने वादों का पक्का है, वो आज भी अपने वादे को पूरा करने के लिए वचनबद्ध है। हालेलुया। इसलिए परमेश्वर चाहता है कि आपकी जिंदगी में निरंतर प्रार्थना हो, लेकिन निरंतर आपका जीवन जिम्मेदारी के हिसाब किताब से भी सक्रिय होना चाहिए। परमेश्वर के राज्य में सुस्त लोगों की कोई जरूरत नहीं है। वो कहानी आप सब लोगों को याद है ना, जो यीशु ने बताई। एक को प्रभु ने 10 दिए, एक को 5 टैलेंट दिए, एक को 1 दिया। जिनको 10 और 5 मिले उन्होंने कुछ ना कुछ करके दुगना कर लिया, कमा लिया और ज्यादा। एक था जो सुस्त था, उसके पास बहाना था, उसने अपने टैलेंट को जमीन में खोद के रख दिया। मालिक वापस आया और उसको सजा मिली। परमेश्वर चाहता है कि आप लोगों का जीवन सक्रिय जीवन हो, एक्टिव जीवन हो, आपके जीवन में प्रार्थना हो, लेकिन आपके जीवन में अपने अपने काम के क्षेत्र में, आपके कलीसिया में, आपके चर्च में, हर जगह पे आपके जीवन के हर एक क्षेत्र में जिम्मेदारी होना बहुत बहुत जरूरी है। शैतान या तो आपका प्रार्थना का जीवन कम करना चाहता है या आपकी जिम्मेदारी का क्षेत्र कम करना चाहता है। जिन लोगों का जीवन प्रार्थना में बहुत अच्छा है, हो सकता है कि उनके जीवन में जिम्मेदारी का क्षेत्र थोड़ा सा कम हो। जिन लोगों का जीवन काम करने में, जो लोग जिनको काम करना अच्छा लगता है वो काम ही करते रहते हैं, लेकिन प्रार्थना नहीं करते। और सबसे अजीब सी बात यह है कि जो लोग काम भी करते हैं, जिम्मेदारी भी निभाते हैं, उनके अंदर घमंड आने की बहुत बड़ी चांस होता है। और आज देखेंगे किस प्रकार परमेश्वर कहता है कि जो काम करते हैं, जो सेवा करते हैं, तुम चाहे जो प्रार्थना करते हैं, जो सेवा करते हैं, चाहे तुम जो भी करो, तुम बहुत ज़्यादा प्रार्थना करो या तुम बहुत ज़्यादा काम करो या तुम दोनों करो, अंत में महिमा केवल परमेश्वर की होनी चाहिए।
और आज मैं आपको इसी बात पे सिखाना चाहता हूं कि आपके जो Prayer And Action, आपका प्रार्थना और जिम्मेदारी, सारे बोलो प्रार्थना और जिम्मेदारी, बोलो प्रार्थना और, हाँ पहले बोलो प्रार्थना और जिम्मेदारी। ओके, ये दोनों आपके जीवन में जो मेन बात है सामने लिखी हुई है, जो बात मैं सिखाना चाहता हूं वो ये है, प्रार्थना के बाद हमें मेहनत से काम भी करना है और हमारे काम को लगातार प्रार्थना से सपोर्ट भी करना है। मतलब प्रार्थना के द्वारा हमारे काम को सपोर्टिंग, बैकिंग भी चाहिए। और प्रार्थना और जिम्मेदारी दोनों मिलकर काम करते हैं। उदाहरण दूंगा मैं आपको, लेकिन बहुत बार हम क्या करते हैं, ये सामने देखिए, दो गलतियां हैं जो हम करते हैं। We commit one of the two mistakes. दोनों में से एक गलती हम कर देते हैं। जो पहली गलती हम करते हैं कि हम बिना प्रार्थना के काम करने में दौड़ जाते हैं। खासतौर पे आदमी लोगों को, इवन महिलाएं जो एक्टिव रहती हैं, हम ऐसा होता है हमारे साथ, हमारे मन को लगता है ये अच्छा है और हम काम करने को निकल पड़ते हैं, बिना प्रार्थना के काम करते हैं। वो काम कोई भी हो सकता है, मैं केवल आपके दफ्तर के काम की बात नहीं कर रहा हूं, कोई भी काम, सेवा का भी कोई काम हो सकता है जो आपको लगता है मुझे करना चाहिए ये सेवा का काम, या आपके व्यक्तिगत जीवन का कोई फैसला, शादी किससे करनी है, शादी कब करनी है, ये पैसा कहां पे खर्च करना है, ये पैसा कैसे खर्च करना है, ये सारे जीवन, नौकरी मुझे कहां पे करनी है, चर्च में मुझे क्या सेवा करनी है, चर्च में मुझे किसके साथ रिश्ता निभा के मुझे उसकी सेवा करनी है, ये सारी चीजें इवन आपके दफ्तर में। लेकिन हम ये गलती करते हैं, या तो हम बिना प्रार्थना के काम करते हैं, बिना प्रार्थना के। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि शैतान चाहता है कि हम अपने शरीर में, मतलब अपने संसारिक तरीके से काम करें। परमेश्वर चाहता है हम आत्मिक तरीके से काम करें। और इसीलिए बहुत जल्द शैतान हमारे अंदर इन बातों को डालता है कि हम बिना प्रार्थना के काम करने में दौड़ जाएं। जो जो भी अलग अलग काम करने हैं हमको, चाहे हमारी जिंदगी का फैसला हो, चाहे दफ्तर का काम हो, चाहे रिश्तेदारी निभाने वाला काम हो, चाहे कुछ भी हो, हम संसारिक तरीके में ऑपरेट करते हैं, हम फ्लेश में, शरीर में हम ऑपरेट करते हैं। परमेश्वर चाहता है कि तुम लोग आत्मा में होके काम करो। हालेलुया। हम अपने खुद के वरदानों पर बहुत ज्यादा भरोसा रखते हैं, या हम अपने खुद की ताकत पर बहुत ज़्यादा भरोसा रखते हैं, अपने खुद के कॉन्फिडेंस पर, अपने खुद के आत्मविश्वास पर हम बहुत ज़्यादा भरोसा रखते हैं, अपने खुद के ज्ञान पर बहुत ज़्यादा भरोसा रखते हैं, अपने खुद की बुद्धि पर बहुत ज़्यादा भरोसा रखते हैं, अपने खुद के एक्सपीरियंस पे बहुत ज़्यादा भरोसा रखते हैं। कुछ लोग तो अपने दोस्तों पर बहुत ज़्यादा भरोसा रखते हैं कि मेरे दोस्तों को ऐसा लगता है इसलिए मुझे ऐसा करना चाहिए।
ये सब यही है। बिना प्रार्थना के हम जब काम करने दौड़ जाते हैं, बिना प्रार्थना के हम जब काम करते हैं, हम अपने अंदर से हमें क्या लग रहा है हम उस पे ज्यादा भरोसा रखते हैं, ना कि पवित्र आत्मा हमें कहां लेके जा रहा है, पवित्र आत्मा की इच्छा क्या है इसमें, उससे ज्यादा बढ़ चढ़ के हम अपनी इंट्यूशन, मुझे अंदर से ऐसा लग रहा है। अरे भाई, तूने प्रभु की आवाज को सुना है कि जो तुझे अंदर से लग रहा है वो परमेश्वर की ओर से है या शैतान की ओर से है? हमेशा जो अंदर से लगता है वो आवाज हमेशा परमेश्वर की आवाज नहीं होती है। हमें पहचानना है ये किसकी आवाज है। हम अपने खुद की भावनाओं पे हम काम करते हैं। और अगर हम कामयाब हो भी जाएं, मान लो आपने बिना प्रार्थना के काम किया, बिना प्रार्थना के आपने कोई फैसला किया, आप कामयाब हो गए, लेकिन क्या उसमें परमेश्वर खुश हुआ? अगर आप बिना प्रार्थना के किसी काम में आगे बढ़े, वो काम आपका कामयाब भी हो गया, पहली बात उसमें परमेश्वर आनंदित नहीं हुआ, परमेश्वर को उसमें खुशी नहीं मिली। दूसरी बात, क्योंकि प्रभु को वहां पे खुशी नहीं मिली, परमेश्वर ने आपके उस फैसले पर, आपके उस काम पर, आपके उस कदम पर अपनी मोहर नहीं लगाई। और क्योंकि परमेश्वर ने आपके उस काम पर अपनी मोहर नहीं लगाई, आपका जो आपने कमाया है, जो आपने जीता है, जो आपने काम पूरा किया है, वो अनंत काल तक वो काम नहीं बना रहेगा। जबकि यीशु ने हमें बुलाया, तुमने मुझको नहीं चुना, मैंने तुमको चुना है ताकि तुम जाओ और बहुत सारा फल लाओ। और बाद में क्या कहा यीशु ने? और तुम्हारा फल बना रहे। इसलिए अगर हम बिना प्रार्थना के काम करेंगे, बहुत बार शैतान अपनी शक्तियों के द्वारा हमें झूठी तसल्ली और झूठी कामयाबी देता रहेगा और हम उसके झांसे में फंसते जाएंगे। इसलिए बिना प्रार्थना के काम करना बहुत बहुत हमारे लिए हानिकारक है। हम अपना समय बर्बाद करते हैं और परमेश्वर की उस पर मोहर नहीं होती है। किसी ने यह भी कहा है कि बिना प्रार्थना के कर्म करना, बिना प्रार्थना के काम करना घमंड है या हेकड़ी है, एरोगेंस है। बिना प्रार्थना के काम करना। बाइबल सिखाती है तू अपनी समझ का सहारा ना लेना, जो तुझे लगता है तुझे क्या करना चाहिए, अपनी समझ का सहारा ना लेना, अपनी बुद्धि पर निर्भर मत होना। बाइबल यह भी कहती है कि मनुष्य अपने जीवन में बहुत सारे फैसले, बहुत सारे योजनाएं बनाता है, लेकिन परमेश्वर उन्हें पूरा करता है। परमेश्वर उन योजनाओं को कैसे पूरा करेगा अगर हम उन योजनाओं को लेकर के प्रार्थना में परमेश्वर के पास नहीं गए?
शैतान उस योजना को लेना चाहेगा और अपनी झूठी और अपनी पल भर की, कि क्योंकि शैतान के पास शक्ति है, लेकिन शैतान की शक्ति हमेशा के लिए नहीं रहेगी। दूसरी बात, शैतान की शक्ति प्रभु की शक्ति से कम है। तो शैतान क्या करता है? हमारी योजनाओं को जान लेता है, हमारे मन को समझ लेता है, हम अपने मन में क्या करना चाहते हैं जो हमें लगता है मुझे मेरे लिए अच्छा होगा, शैतान उन कामों को पूरा करने के लिए अपनी शक्ति को हमारी जिंदगी में भेजता है। और हमें लगता है अरे वाह, मैं तो बड़ा अच्छा कर रहा हूं, मैं तो बड़ा कामयाब हो रहा हूं, मुझे और करना चाहिए ऐसे। लेकिन हमको नहीं पता कि किस प्रकार शैतान हमें अपनी तरफ खींच रहा है। लेकिन जब आप प्रार्थना में प्रार्थना करके कोई काम करेंगे तो उसमें परमेश्वर अपनी आशीष को दे देगा। कितने लोगों को समझ में आ रहा है? इसलिए बिना प्रार्थना के काम करना घमंड है, हेकड़ी है। प्रभु यीशु मसीह के मुर्दों में से जिंदा हो जाने के बाद यीशु चेलों को अच्छे से समझ में आ गया सुसमाचार क्या है। यीशु ने उनके साथ रोटी तोड़ी एमाउस की सड़क पे, और जैसे ही यीशु ने उनके साथ रोटी तोड़ी, वहां पर प्रभु ने उनकी आंखें खुल गई, वो समझ गए सब कुछ, सुसमाचार उन्होंने जान लिया। यीशु के स्वर्ग जाने के समय उन्होंने प्रभु से महान आदेश को पा लिया कि तुम जाओ और प्रचार करो। लेकिन यीशु ने यह भी कहा था, जब तक पवित्र आत्मा ना आ जाए तुम काम करने के लिए आगे नहीं बढ़ना। और हम जानते हैं, बाइबल बताती है कि चेलों के पास संदेश था, चेलों के पास आदेश भी था, संदेश भी था, आदेश भी था, लेकिन पवित्र आत्मा की शक्ति नहीं थी। और इसलिए चेलों ने पवित्र आत्मा आने तक का इंतजार किया, प्रार्थना में लौलीन रहे, ऐसा वचन में लिखा हुआ है। क्या चेले लोग प्रार्थना में लौलीन रहे, प्रार्थना में लगे रहे जब तक पवित्र आत्मा नहीं आया। क्योंकि यदि आप कोई काम करना चाहते हो, यदि आप कोई अपनी जिंदगी में कोई काम करना चाहते हो, अगर वो परमेश्वर की नजर में कामयाब होना चाहिए तो परमेश्वर की शक्ति उस काम के पूरा होने के लिए बहुत बहुत जरूरी है। और परमेश्वर की शक्ति किसके द्वारा हमको मिलती है? पवित्र आत्मा के द्वारा मिलती है। और उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? क्या करना पड़ेगा? प्रार्थना करनी पड़ेगी। इसलिए बहुत बार हमारा एक्सपीरियंस, हमारी बुद्धि, हमारा कॉन्फिडेंस, हमारा आसपास के लोगों का हमारे ऊपर मोहर लगाना, हाँ हाँ कर ले अच्छा लग रहा है, ये सारी चीज़ें बहुत बार हमारे जीवन में बिना प्रार्थना के काम करने के लिए हमें आगे बढ़ाती हैं, लेकिन उसमें परमेश्वर की आशीष नहीं होती है। आपको अपने जीवन में जो भी करना है, आपको अपनी सेवा के जीवन में जो कुछ भी करना है, प्रार्थना में उन चीज़ों को लेकर के जाना। परमेश्वर, हम वो गीत गाते हैं ना, पवित्र आत्मा का हम गीत गाते हैं, आत्मा प्रभु आत्मा प्रभु, उसमें वो जो गीत है, जो फादर वो गीत गाते हैं, वो क्या कहते हैं? कहाँ मुझको जाना, क्या है मुझको कहना। क्योंकि वो प्रचारक हैं, वो जगह जगह पे जाते हैं, तो जिसने बुलाया चले जाओ।
लेकिन वो प्रार्थना क्या कर रहे हैं? प्रभु के दास हैं, क्या प्रार्थना कर रहे हैं प्रचारक? प्रभु जी कहां मुझको जाना, क्या है मुझे कहना, मुझे बता दे, जहां तू ना चाहे वहां मैं ना जाऊं, रोक मुझे आत्मा प्रभु। इवन प्रचारक के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है प्रार्थना करके फैसला करना कहां पे जाना है प्रार्थना प्रचार करने के लिए। आप सबके जीवन में आपके जीवन का निर्णय, कोई भी जिंदगी का फैसला लेने से पहले उसे प्रार्थना में प्रभु के पास लेके जाना बहुत बहुत जरूरी है। कितने लोगों को समझ में आ रहा है जो मैं बोल रहा हूं? इसलिए हमारी पहली समस्या क्या है? जैसे मैंने आपसे कहा, हमारी पहली समस्या क्या है? बिना प्रार्थना के काम करना। हमारी दूसरी समस्या क्या हो सकती है? हम में से बहुतों की यह समस्या हो सकती है। मैं खुदा का धन्यवाद करता हूं आज प्रभु ने यह वचन दिया मुझे आप लोगों के लिए। हमारी दूसरी समस्या यह हो सकती है कि हम बिना काम के प्रार्थना करते हैं। या तो हम बिना प्रार्थना के काम करते हैं या फिर हम सिर्फ प्रार्थना करते हैं, काम नहीं करते। वन ऑफ the two. आप लोग चेक करो आपकी प्रॉब्लम क्या है। कईयों की प्रॉब्लम शायद दोनों है, ना उन्हें काम से मतलब है ना उन्हें प्रार्थना से मतलब है। लेकिन शायद इन दोनों में से एक कैटेगरी में आप अपने आप को पाएंगे। या तो आप बिना प्रार्थना के काम करते हैं या फिर आप बिना काम के सिर्फ प्रार्थना करते हैं। और फिर आप सोचते हैं मेरी प्रार्थनाओं का फल क्यों नहीं मिल रहा मुझे, मेरी प्रार्थनाओं का उत्तर क्यों नहीं मिल रहा है मुझे? क्योंकि भाई तू सिर्फ प्रार्थना कर रहा है पर तू अपनी जिम्मेदारी को पूरा नहीं कर रहा है। हम कभी कभी सिर्फ प्रार्थना करते हैं, प्रभु चमत्कार कर, चमत्कार कर, चमत्कार कर, लेकिन कभी कभी हमारे चमत्कार हमारे अपने सुस्ती की वजह से हमारी जिंदगी में चमत्कार नहीं होते हैं। जैसे हमने देखा कि हमें केवल विश्वास के अंदर, विश्वास में कदम नहीं रखना, हमें विश्वास के साथ कदम आगे भी बढ़ाना है। हमें केवल विश्वास में नहीं रहना, विश्वास में आने का कदम नहीं उठाना, वो तो करना है, विश्वास में आ गए, लेकिन विश्वास के साथ कदम आगे बढ़ाना है, मतलब काम भी हमें करना है। बाइबल बताती है कि सही काम ना करना अपने आप में एक पाप है। कितने लोगों को लगता है कि गलत काम करना पाप है? कितने लोगों को लगता है गलत काम करना पाप है? हाथ उठाइए। गलत काम करना पाप है? बाइबल यह भी बताती है कि गलत काम करना तो पाप है, लेकिन जो सही काम आपको करना चाहिए और आप नहीं करते हो तो सही काम को जानते हुए ना करना भी क्या है? पाप है।
क्योंकि परमेश्वर का दर्जा बहुत ऊंचा है। इसका मतलब सुस्ती पाप है। Can you believe it? विश्वास हो रहा है आप लोगों को? सुस्ती क्या है? पाप है। सुस्ती आदत नहीं है। Laziness is not a habit, laziness is sin. सुस्ती करना पाप है। इनएक्शन, जो हमें पता है हमें करना चाहिए, हम नहीं करते हैं। हम में से बहुतों के बच्चे, हम चाहते हैं हमारे बच्चे खूब अच्छे, लेकिन हम सिर्फ अपने मन में तकिए पर आरामदायक तरीके से लेट के कूलर चला के हम सोचते हैं मेरे बच्चे पढ़ लिख जाएं। लेकिन अपने बच्चों को अच्छे स्कूल में जितना आपसे हो सके, अपने बच्चों को स्कूल में दाखिला करने के लिए बहुत से बच्चे और बहुत से माता पिता को, मैं 8 साल हो गए इस चर्च में, मैंने देखा है माँ बाप परवाह नहीं करते, चिंता नहीं करते बच्चे स्कूल जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं। बहुत से माता पिता अपने बच्चों को स्कूल में दाखिला दिलाने के लिए कोई कदम ही नहीं उठाते हैं। कोई आएगा, कोई फरिश्ता, कोई दूत, कोई दीदी, कोई भैया आएगा, वो करेंगे। आपका भी कोई काम है। आप केवल अपने बिस्तर पे आराम से लेट के आप सपने देखें मेरा बच्चा भी पढ़ लिख के बड़ा अफसर बन जाए, और उसके लिए जो आपकी जिम्मेदारी है आप उसको पूरा नहीं करते हैं तो आपके बच्चे आपकी वजह से जिंदगी में आगे नहीं बढ़ पाएंगे। बहुत से माता पिता हैं जो अपने बच्चों के साथ सख्ती नहीं रखते हैं। मैं हैरान होता हूं सत्संग के अंदर, और मैंने देखा है बच्चे फैसला करते हैं, 10-10, 12-12 साल के बच्चे डिसीजन ले लेते हैं मैं स्कूल नहीं जाऊंगा। बच्चे ने फैसला कर लिया, माता पिता ने उसके फैसले के सामने प्रणाम कर दिया। आप सुस्त हैं, आप सुस्त माता पिता हैं, आप पापी माता पिता हैं, आप अपने बच्चों के विरुद्ध पाप कर रहे हैं अगर आप अपने बच्चों की पढ़ाई के लिए मेहनत और सख्ती नहीं दिखाते हैं। हां, कोई आपके घर में 1000 रुपए चोरी करके ले जाए तो हम कुछ भी करेंगे उस चोर को ढूंढने के लिए, पुलिस की सहायता लेंगे, रोएंगे भी, प्रार्थना भी, प्रभु जी मेरे पैसे दिला दे। लेकिन अपने बच्चों के साथ हम सख्ती नहीं रखते हैं। आपके जीवन के हर एक क्षेत्र में आप इस चीज को सोचें। आपको कामयाबी चाहिए, आपको तरक्की चाहिए, आप प्रार्थना कर रहे हो, लेकिन आपको अपनी जिम्मेदारी को भी निभाना है। तब परमेश्वर हमें आशीष देता है। हमने देखा था कि बिना प्रार्थना के कर्म घमंड है, राइट? देखा था हमने। लेकिन आगे क्या लिखा हुआ है? बिना कर्म के केवल प्रार्थना करते रहना क्या है? पाखंड है। If you only keep praying and take no action, you are a hypocrite. पाखंडी है आप। आप प्रार्थनाएं बहुत करते हो लेकिन आप कोई काम नहीं करते हो, तो आप पाखंडी हैं। पाखंड क्या होता है? अंदर कुछ और और बाहर कुछ और। प्रभु के सामने रो रहे हैं, लेकिन जो काम प्रभु ने हाथ पैर दिए हैं, बुद्धि दिया, दिमाग दिया, परिवार दिया, समाज दिया, दफ्तर दिया, बहुत सारे अपॉर्चुनिटी, बहुत सारे चांस हमको जिंदगी में मिलते हैं आगे बढ़ने के लिए।
मैंने ऐसे भी लोगों को देखा है, अनफॉर्चुनेटली हमारे सत्संग के अंदर भी, मन किया तो नौकरी छोड़ दी, अगली नौकरी का कोई अता पता नहीं है, कब मिलेगी, मिलेगी नहीं मिलेगी, मन किया तो नौकरी छोड़ दी। और आप प्रभु से उम्मीद करते हैं प्रभु आपको आर्थिक आशीष देगा, प्रभु आपकी जिंदगी में आपको पैसों की आशीष देगा, नहीं देगा। क्योंकि हम थक जाते हैं तो हम नौकरी छोड़ देते हैं। हमें वहां मालिक नहीं अच्छा लगा तो जैसे अगले में तो आपको बड़ा फरिश्ते मिलने वाले हैं, हर जगह पे मालिक आपको अच्छे नहीं मिलेंगे। क्या आप अपने मालिकों के लिए काम करते हो या प्रभु के लिए काम करते हो? आप अपने दफ्तरों में अपने मालिकों की महिमा के लिए काम करते हो या प्रभु की महिमा के लिए काम करते हो? तो आपका बॉस अच्छा नहीं तो आप नौकरी छोड़ेंगे। फिर आप बहुत प्रार्थना करेंगे, प्रभु जी मुझे अच्छी नौकरी दे। जिसके पास है उसे और दिया जाएगा, जिसके पास नहीं है उससे वो भी ले लिया जाएगा जो उसके पास है। क्या मतलब इसका? जिसके पास है उसे और दिया जाएगा। क्या मतलब? क्योंकि जिसके पास है वो उसकी कदर कर रहा है, उसको और दिया जाएगा। जिसके पास नहीं है, जो उसके पास है वो भी उससे ले लिया जाएगा। क्यों? क्योंकि जो उसके पास है उसकी कदर करनी उसको नहीं आती। इसलिए आपको इन बातों के बारे में सोचना है। कहीं आपकी जिंदगी कर्मों से भरी है, कामों से भरी है, जिम्मेदारियों से भरी है, प्रार्थना नहीं करते हो। कहीं हो सकता है कि आपकी जिंदगी में केवल प्रार्थना है, आरामदायक प्रार्थना, फास्टिंग प्रार्थना, सारा साल फास्टिंग कर लो, लेकिन काम नहीं करना, जिम्मेदारी नहीं निभानी। परमेश्वर आज हमें यही सिखा रहा है, प्रार्थना और जिम्मेदारी दोनों मिलकर काम करते हैं। कितनों को लग रहा है प्रभु आपसे बात कर रहा है? Get on your knees. किसी ने कहा कि अपने घुटनों पे होके, अपने घुटनों पे होके प्रार्थना करा करो, अपने घुटनों पे होके, लेकिन वही मत रहो, अपने पैरों पे खड़े होके काम भी करो। ये बहुत बड़े प्रभु के दास हैं, बहुत बड़ी कलीसिया का स्थापना किया इन्होंने, पूरी दुनिया में आज ये कलीसिया है, मेथोडिस्ट चर्च। इन्होंने क्या कहा? असली प्रार्थना वही है जहां पे आप काम करने के लिए भी अपने कर्म के प्रति भी समर्पित हैं। Can you believe it? He said that prayer is where the action is. असली प्रार्थना कहां है? जहां पे आप काम भी करने को तैयार हो, जहां पे आप मेहनत करने को तैयार हो। इवन चर्च के अंदर हम प्रार्थना करते, प्रभु तेरा राज आए, ओ तेरा राज आए। लेकिन उसका राज्य आने के लिए हम जब आपको बुलाते हैं कि आओ सब लोग आओ, हम लोग पर्चे बांटने चले, तो केवल 30-40 लोग पहुंचते हैं। इसका मतलब बाकी के लोग जो वो गाना गा रहे थे तेरा राज्य आए, वो गाने गाते रह जाएंगे।
अगर आप प्रार्थना करते प्रभु तेरा राज्य आए, तो उसका राज्य बढ़ाने के लिए क्या कर रहे हो? कितनों को आप अपनी गवाही बता चुके हो? कितनों को आप सुसमाचार सुना चुके हो? कितनों के लिए प्रार्थना कर रहे हो प्रभु? जैसे आज इस अनीता बहन ने कहा कि मैं 30 दिन तक दुआ की नेहा बहन के लिए, नेहा आई। आप कितनों के उद्धार के लिए प्रार्थना कर रहे हो? गाना तो गा रहे हो, अच्छा गा रहे हो। जिस चीज के लिए प्रार्थना कर रहे हो उस चीज के लिए काम भी करना है। बोलो जिस चीज के लिए, सब लोग बोले, जिस चीज के लिए मैं प्रार्थना कर रहा हूं उस चीज के लिए मुझे काम भी करना है। किसी ने कहा कि आप भूखे लोगों के लिए प्रार्थना करो, फिर आप उन्हें खाना भी खिलाओ। प्रार्थना इस प्रकार काम करती है। आप प्रार्थना करो, प्रभु जी हम खाने के टाइम पे प्रार्थना करते हैं ना, प्रभु आपका धन्यवाद इस खाने के लिए, जिन हाथों ने बनाया उन्हें आशीष दे, जिस भंडार में से आया उस भंडार को भी तू आशीष दे, और जितने गरीब लोगों के पास प्रभु खाने को नहीं है उनको भी दे, यीशु के नाम में आमीन। कितने लोगों के तो वो निवाला तब तक टूट चुका होता है आमीन होने तक। लेकिन फिर जब अगले दिन कोई गरीब आपके सामने आया, आपने नाक बंद करके नफरत के साथ उसके साथ व्यवहार किया, तो फिर क्या आपकी प्रार्थना सच्ची थी? आज एक ऐसी कहानी को मैं आपको बताना चाहता हूं। निर्गमन 17 अपनी बाइबल में खोल लीजिए। निर्गमन 17 एक बड़ी अच्छी कहानी यहां पे हम देखते हैं। मैं सच में खुदा का धन्यवाद करता हूं कि ये जो कहानी दर्ज हो गई, क्योंकि हमें बहुत कुछ सीखने को मिला कि किस प्रकार प्रभु काम करता है। परमेश्वर के लोग जो हैं वो मिस्र के लगभग 400 प्लस सालों की गुलामी से निकलकर अब वो प्रॉमिस लैंड में वाचा के जगह पे इज़राइल देश में जा रहे हैं प्रभु के लोग। ठीक है, कहां से निकले? सारे बोलो कहां से निकले हैं? मिस्र देश से निकले हैं और लाखों की तादाद वहां पे है, और वो लोग गुलामी से निकलकर अभी कहां जा रहे हैं? इज़राइल देश में जा रहे हैं। सो काफी लंबा सफर था, 11 दिन का सफर था, जो कि उन लोगों ने, हठीले लोग थे, कठोर लोग थे, 40 साल में पूरा किया। जब वो निकले तो उन्होंने बहुत सारे चमत्कारों को देखा। एक बार पानी कड़वा लगा तो उन्होंने कंप्लेन किया, एक बार खाना नहीं मिला तो उन्होंने कंप्लेन किया, प्रभु ने खाना खिलाया, फिर पानी मिला ही नहीं उन लोगों को। फिर पत्थरों से परमेश्वर ने पानी निकाला, उनको पानी पिलाया। उसके बाद वो एक रेफिडीम, इंग्लिश में हिंदी में पढ़े जरा, 17:8।
तब अमालेकी आए और रपीदीम में इस्राएलियों से लड़ने लगे।
ओके, रेफिदीम एक जगह है। तो क्या हुआ वहां पर? देखो, मुझे वहां पे जाना है। ओके, मैं मैं मतलब मेरे साथ हम सब प्रभु के लोग हैं और मुझे वहां पे जाना है। रास्ते पर चलते चलते एक नगर आया, एक ऐसी जगह आई, एक ऐसी जाति के लोग थे जिनके स्थान में से होके गुजरना था प्रभु के लोगों को। लेकिन ये जो जाति के लोग थे इनका नाम था अमलीकी लोग। कौन से लोग? अमरीकी लोग नहीं, अमलीकी लोग। ठीक है, कौन से, इसमें कैसे लिखा हुआ है? अमलेकी। कौन से लोग हैं? अमलेकी जाति के लोग हैं। अब ये कैसे लोग थे? एकदम कठोर लोग थे कि उनके नगर में कोई अगर बाहर का आ जाए वो उसको बर्दाश्त नहीं करते थे। अब यहां एक इक्का दुक्का लोग तो नहीं है, लाखों की तादाद में लोग हैं। तो प्रभु के लोग मिस्र देश से निकल गए और वो चलते चलते कहां पे पहुंच गए? कहां पहुंच गए? अमालेकी लोगों की जगह में पहुंच गए। और ये जो लोग थे ये बहुत ज्यादा कठोर थे और इन लोगों के साथ युद्ध करने लग गए। वो किसी बाहर वाले को अपने रीजन में आने नहीं देते थे और बहुत बड़ी युद्ध की वहां पर एक परिस्थिति वहां पे बन गई कि परमेश्वर के लोग, इजरायली लोग और कौन से लोग बोलो, अमालेकी लोग, इन दोनों के बीच में युद्ध छिड़ने की नौबत आ गई है। आगे क्या हुआ?
तब मूसा ने यहोशू से कहा, हमारे लिए पुरुषों को चुन ले,
हाँ, सो मूसा कौन है सारे बताओ? उन सारे प्रभु के लोग, इजरायली लोग, उनका क्या है? वो लीडर है। कौन है? लीडर है। तो लीडर ने क्या बोला? लीडर का एक असिस्टेंट है। तो लीडर ने क्या बोला असिस्टेंट को? यहोशू उसका मदद करने वाला है, असिस्टेंट है। तो मूसा ने यहोशू को बोला, क्या बोला?
हमारे लिए पुरुषों को चुन ले
अच्छे तगड़े, जो अच्छे पूरे वर्जिश करने वाले, जिनके बढ़िया डोले डंबल हैं, उनको सारे लोगों को इकट्ठा कर लो और क्या करो, उनको भेजो उन लोगों के साथ क्या करने के लिए? युद्ध करने के लिए। हाँ,
और जाकर अमलेकियों से लड़। कल मैं परमेश्वर की लाठी लिए हुए पहाड़ी की चोटी पर खड़ा रहूंगा।
पहाड़ी की चोटी पर मैं खड़ा रहूंगा। अभी आपको समझ में आएगा कि वहां पे क्यों क्या कर रहा था। क्या वो डर रहा था? भैया मैं तो लीडर हूं, मुझे नहीं मरना, तुम जाओ लड़ा, ऐसा ये नहीं था। परमेश्वर की लाठी का मतलब वो परमेश्वर की उपस्थिति और परमेश्वर की शक्ति का प्रतीक है। उसने कहा तुम लोग जाके लड़ाई करो और मैं ऊपर जाकर के तुम लोगों के लिए क्या करूंगा? प्रार्थना करूंगा। प्रार्थना और कर्म दोनों मिलकर काम करते हैं। क्या बोला मैंने? प्रार्थना और कर्म दोनों मिलकर, आप सारे बोले, क्या बोला मैंने?
यहां पे मूसा क्या कर रहा है? मूसा क्या कर रहा है? प्रार्थना कर रहा है। यहोशू क्या कर रहा है? कर्म कर रहा है, लड़ाई कर रहा है। जब तक दोनों चीजों का तालमेल नहीं होगा तब तक युद्ध में कामयाबी, जीवन के कोई भी काम में कामयाबी नहीं मिलेगी। आगे देखें क्या हुआ।
और जैसा मूसा ने यहोशू से करने को कहा था वैसा ही उसने किया और अमलेकियों से लड़ने लगा तथा मूसा, हारून और हूर पहाड़ी की चोटी पर चढ़ गए।
ओके, तो यहोशू ने सारे आदमी लोग लिए, मजबूत लोग लिए, वो जाकर के उन लोगों से युद्ध कर रहा है। और जो मूसा है वो अपने साथ दो लोगों को लिए, किस किस को लिया बताओ? हाँ, हारून और हूर को लिया और वो पहाड़ की चोटी पर चला गया। फिर क्या लिखा हुआ है कि जब तक मूसा अपने हाथ उठाता था, मतलब जब तक वो प्रार्थना करता था तो इज़राइल के लोग जीतने लगते थे, लेकिन जैसे ही मूसा अपने हाथों को नीचे करता था तो इज़राइल के लोग हारने लगते थे। अब आपको समझ में आया कि प्रार्थना और कर्म की क्या कनेक्शन है? कितनों को समझ में आ गया? जब जब मूसा प्रार्थना कर रहा है तो प्रभु के लोग क्या कर रहे हैं? जीत रहे हैं। लेकिन जब जब मूसा का हाथ थक के नीचे हो रहा है तब तक प्रभु के लोग हारने लगते हैं। आपके जीवन में आप जो भी काम कर रहे हैं, आपके काम को प्रार्थना की सपोर्ट, प्रार्थना की बैकिंग बहुत बहुत जरूरत है। 3 साल से हमारे सत्संग में तकरीबन हर बार ऐसा होता है कि जब मैं यहां पे प्रचार करता हूं उसी समय 3 या 4 बहनें जाती हैं और पीछे, क्योंकि मैं यहां प्रचार कर रहा हूं, ठीक यहां पर पीछे प्रार्थना कर रही होती हैं मेरे लिए, या फिर बेसमेंट में जाके मेरे लिए प्रार्थना। और मैंने महसूस किया है जब ये बहनें प्रार्थना करती हैं तब मेरे अंदर मुझे प्रभु की शक्ति महसूस होती है। ये कोई स्वीट दिखने वाली बात नहीं है। This is how God works. आज से 300 साल पहले चार्ल्स फिनी, जो लोग गूगल करते हैं घर जाके आप करना, Charles Finney, Finney, Charles Finney, आप घर जाके पढ़ सकते हैं। 300 साल पहले चार्ल्स फिनी नाम का आदमी बहुत बड़ा प्रचारक था। जिस जिस शहर में वो जाता था, जिस जिस नगर में, जिस जिस गांव में वो जाता था, आपको मालूम वहां पे क्या होता था? हजारों की संख्या में वो प्रचार करता था, खूब लोग वहां पे आते थे और बहुत से लोग यीशु मसीह के नाम पर विश्वास करते थे। लेकिन आपको मालूम है डैनियल नैश नाम का एक आदमी था, उसकी खुद की अपनी मिनिस्ट्री, सेवकाई, चर्च हो सकता था, लेकिन डैनियल नैश नाम के आदमी ने क्या चुनाव किया कि मैं चार्ल्स फिनी की सेवा के लिए, चार्ल्स भैया जहां जहां पर पास्टर चार्ल्स जिस जिस नगर में, जिस जिस गांव में जाके प्रचार करेंगे, मैं उनकी सेवकाई की आशीष के लिए, प्रार्थना करने के लिए अपना जीवन समर्पित करूंगा।
और जिस जिस नगर में चार्ल्स फिनी जाते थे, चार्ल्स फिनी को अगर नवंबर महीने में वहां पे किसी गांव में जाना है या किसी शहर में जाना है तो 2-2 3-3 महीने पहले डैनियल नाम का आदमी उस नगर में पहले ही पहुंच जाता था और एक झोपड़ी कुटिया बना के या किराए का कमरा लेके वहां पर वो 2-2 3-3 महीने लगातार केवल क्या करता था? प्रार्थना करता था। और इसलिए कोई हैरत की बात नहीं है, क्योंकि किसी ने घुटनों पे होके 3-3 महीने एक नगर के उद्धार के लिए प्रार्थना की है। और क्योंकि डैनियल ने जाकर के, डैनियल नैश नाम के आदमी ने जाकर के 2-2 3-3 महीने पहले अपनी प्रार्थनाओं में प्रभु के साथ युद्ध को तो जीत ही लिया है पहले से ही। हालेलुया। इसीलिए कोई हैरत की बात नहीं है कि जब चार्ल्स फिनी वहां पे पहुंचता था, प्रार्थना की जो शक्ति थी उस समय वहां पे दिखती थी। पापी लोग पश्चाताप करते थे, बहुत बड़े चमत्कार होते थे, दुष्ट आत्माएं भागती थी, लोग अन्य भाषा बोलते थे और पापी लोग प्रभु के यीशु मसीह के नाम पर विश्वास करते थे। प्रार्थना और कर्म दोनों मिलके काम करते हैं। अगर आपकी जिंदगी में नाकामयाबी है, अगर आप अपनी जिंदगी में कामयाब नहीं हो रहे हो, तो तुम्हारी जिंदगी में शायद केवल कर्म है, प्रार्थना नहीं है। या फिर तुम्हारी जिंदगी में, और ये ज़्यादा दुख की बात है एक्चुअली, कि आपकी ज़िंदगी में सिर्फ प्रार्थना है लेकिन कर्म नहीं है। आप जिम्मेदारी को निभाने के लिए समर्पित नहीं हो। प्रार्थना और जिम्मेदारी दोनों मिलकर काम करते हैं। आगे पढ़ें 13 में। और मूसा, बाय the way, मूसा थक जाता है। मैंने आपको बताया था ना, जब मूसा के हाथ जब नीचे होते थे, क्योंकि प्रार्थना करना भी थका देने वाला काम है। खास तौर पे हम जब दुष्ट आत्मा, मैंने अपने शरीर में बहुत दुर्बलता को महसूस किया है, खास तौर पे सत्संग के बाद जब यहां दुष्ट आत्मा, मैं धन्यवाद करता हूं उन लोगों का जो दुष्ट आत्मा का भगाने का काम जो खुद बहुत अच्छे से संभालते हैं, क्योंकि मैं अपने आप में बहुत दुर्बलता महसूस करता हूं, खास के दिन, खास करके संडे के दिन सत्संग के बाद, क्योंकि दुष्ट आत्मा को भगाना ये आत्मिक युद्ध है, ये थका देने वाला काम है। इसीलिए प्रार्थना करने वाला एक आदमी नहीं होना चाहिए, प्रार्थना की टीम होनी चाहिए, मिलके हमें प्रार्थना करनी चाहिए। जब मूसा के हाथ थक के नीचे होने लगे, उसके साथ हारून और हूर जो थे, उन्होंने क्या किया? पत्थर लिया, पढ़ो देखो क्या किया उन्होंने।
परंतु जब मूसा के हाथ भारी हो गए,
हाँ, थकने लग गया वो, ओके,
तब उन्होंने उसके नीचे एक पत्थर रख दिया और वह उस पर बैठ गया।
हाँ, वो बैठ गया, वो खड़े होके प्रार्थना कर रहा था। हालेलुया, खड़े होकर के प्रार्थना कर रहा था। अगर हम उसकी जगह पे अगर ब्रायन होता या मैं होता, हम पता क्या करते? पहाड़ पे खड़े होते, छोटी सी प्रार्थना करते, प्रभु जी दया कर दया कर, बाद में देखते क्या हो रहा है, कौन जीत रहा है। लेकिन क्या कर रहा था मूसा? ब्रायन ऐसे करते, मैं भी ऐसे ही करता, देखते पहाड़ से देखते और अरे यार ओ प्रभु बचा लो यार, क्या कर रहे हो। सिर्फ उसने प्रार्थना की।
और इतनी प्रार्थना की कि वो थक गया है। उसके साथ जो दो बच्चे थे उन्होंने क्या किया, मतलब बच्चे मतलब उसके नॉट बच्चे थे, मतलब उम्र से कम थे, उन्होंने पत्थर लिया, उसके ऊपर बिठा दिया और भी कुछ किया। क्या किया?
और हारून और हूर ने एक एक ओर खड़े होकर उसके हाथों का सहारा दिया। इस प्रकार उसके हाथ सूर्यास्त तक स्थिर रहे।
हाँ, आप आना बेटा इधर, नवनीत आप आना बेटा। मान लो मैं मूसा हूं, मैं थक गया हूं और ये पत्थर लेके मुझे इन दोनों ने, हारून और हूर ने मुझे बिठा दिया। आप इधर आ जाओ, आप इधर आ जाओ। मैं थक चुका हूं, लेकिन अगर मेरी प्रार्थना बंद हो जाएगी तो मेरे लोग युद्ध में हार जाएंगे। इसलिए मेरे पास चांस नहीं है, मेरे पास ऑप्शन नहीं है कि मैं प्रार्थना, प्रभु बहुत प्रार्थना होगी, आप तो आप जानते हो प्रभु जी, आपको तो पता है हमारी जरूरत क्या है, प्रभु जी आप बचा लो, आमीन। और फिर चलो देखते हैं, लड़ाई करते हैं। जब तक जीत नहीं मिली प्रार्थना चालू रही। थक तो वो गया, लेकिन इन लोगों ने क्या किया, मूसा की मदद की। और अब मेरा हाथ पकड़ो और आप मेरा हाथ पकड़ो। इस तरह दोनों ने मूसा के हाथों को सहारा दिया। मैं आप लोगों से पूछता हूं कभी कभी, ये देखो, क्या ये दोनों के दोनों प्रार्थना के मेन लीडर हैं? प्रार्थना का मेन लीडर कौन है? जवाब दीजिए, कौन है? मूसा है। और वहां जो युद्ध में लड़ाई कर रहा है वहां पे लीडर कौन है? ये दोनों ना तो वहां पर मेन लीडर हैं ना यहां पर मेन लीडर हैं, लेकिन इन दोनों की सेवा से मेरी सेवा पूरी हुई और हम तीनों ने मिलके काम किया, प्रभु के लोगों को जीत मिली। मैं इस समय उन लोगों से बात करना चाहता हूं जिन लोगों का सत्संग में छोटा छोटा रोल है। परमेश्वर के राज्य में आपका जो रोल है शायद प्रचारक का नहीं है। आप जितने भी लोग यहां बैठे हो, जितने लोग सेवादार हैं, खास तौर पे उन लोगों से बात कर रहा हूं जो वॉलंटियर्स हैं, जो सेवादार हैं। आप ना तो यहां पे जॉय भैया की तरह प्रचार करते हो, ना आप सोनू भैया या मेरी तरह ना आप वर्शिप लीड करते हो। तो दो बड़े बड़े सेवा के काम तो चले गए, लेकिन इन दोनों की तरह आपका जो सेवा का काम है वो प्रभु के लोगों की जीत के लिए बहुत बहुत मायने रखता है। हालेलुया। बैठ जाओ। मैं उन लोगों से बात कर रहा हूं जो छोटी छोटी सेवा करते हैं, वो बच्चे जो ये गमला ला के हर संडे यहां पे रखते हैं, वो लोग जो हर संडे नजर भी नहीं आते और साउंड चलाते हैं हर हफ्ते पूरा साल। आप इमेजिन करो कि वो लोग जो हैं, जब तक ये चर्च रहेगा, जब तक यीशु वापस नहीं आएगा, वो लोग वहीं पे रहेंगे, कभी सामने आने का मौका भी नहीं मिलेगा।
वो लोग जो पीछे दोपहर में, जो दो धूप में और गर्मी में और ठंड में, बरसात में वो जो खाना बनाने का काम करते हैं, छोटी छोटी सेवा, लेकिन उन सारी सेवाओं को परमेश्वर इस कलीसिया की आशीष के लिए इस्तेमाल करता है। इसलिए आपकी सेवा बहुत मायने रखती है। मूसा के पास वो दो लोग होने जरूरी हैं। मैं आपसे पूछता हूं, आप में से कितनों ने किसी का हाथ पकड़ा हुआ है? मूसा के हाथ पकड़ने वाले दो थे। आप में से कितने हैं जो दूसरों का हाथ पकड़ते हैं, जो दूसरों की मदद करते हैं, जो दूसरों को बल देते हैं, जो थके हुओं के लिए पत्थर देते हैं? भाई तू बैठ जा, तू प्रार्थना कर, मैं तेरे हाथों को उठाऊंगा, तू प्रार्थना कर। आप में से कितने हैं जो इस प्रकार दूसरों की मदद करते हैं? या आपकी जिंदगी में क्या लोग हैं जो आपका हाथ पकड़े, या आप अकेले चलना चाहते हो? मूसा प्रार्थना करने के लिए अकेला नहीं गया, सोचने की बात है। हम में से बहुत बार अपनी सेवा खुद करना चाहते हैं, बस मेरा ही नाम हो, बस मेरा नाम होना चाहिए, मेरे साथ जो और लोगों का नाम नहीं होना चाहिए, तो ऐसे तुम लोग जाओ मैं खुद कर लूं। क्यों? क्योंकि हम खुद अपना नाम कमाना चाहते हैं। जो भी आप सेवा करते हो चर्च में, छोटी छोटी सेवा जो आप करते हो, परमेश्वर उसकी इज्जत करता है। हालेलुया। और फिर 13 में क्या हुआ?
अतः यहोशू ने अमालेकियों और उसके लोगों को तलवार की धार से पराजित किया।
Hallelujah, hallelujah. क्या लिखा? यहोशू ने, प्रभु के लोगों ने मिलकर के क्या किया? अमालेकी लोगों के ऊपर जीत हासिल कर ली। हालेलुया। इससे हम क्या सीखते? सामने देखें कि जीत हमारी है यदि हम उत्साह के साथ प्रार्थना करेंगे और जिम्मेदारी के साथ काम करेंगे। क्या सीखा हमने यहां पर? मूसा क्या कर रहा है? थकने के बावजूद, हालेलुया, थकने के बावजूद बैठा। अगर आप पूरा वचन पढ़ोगे ना, 12 वचन, उसमें लिखा है कि सूरज डूबने तक मूसा ने प्रार्थना की। हालेलुया। सूरज डूबने तक मूसा ने प्रार्थना की, उत्साह के साथ, जोश के साथ, लगन के साथ, थके होने के बावजूद मूसा ने प्रार्थना की है। और यहोशू वो डिस्टर्ब नहीं हुआ। उसने नहीं बोला आपने ये तो मेरे साथ था ना, मूसा के साथ था, आपका नाम क्या है? अर्जुन। अर्जुन यहोशू के साथ है। किसके साथ है अर्जुन? अब यहोशू सारा दिन हो गया लड़ रहा है। यहोशू क्या कर रहा है? सारे बोलो क्या कर रहा है? सारा दिन हो गया, अब यहोशू थक रहा है। तो उसने बोला अर्जुन थोड़ा पूछ के आना मूसा से, कब तक प्रभु ने क्या बोला, कब तक लड़ना पड़ेगा। वो डाइवर्ट नहीं हुआ, मतलब यहोशू का ध्यान नहीं बटा है। हमारा लीडर जो प्रभु से प्रार्थना कर रहा है, जब तक आसमान से जवाब नहीं आएगा हम लड़ते रहेंगे। ये है जिम्मेदारी। जब तक काम पूरा ना हो जाए, चाहे रात के 12 बज जाएं, हम नहीं जाएंगे।
घड़ी देखकर खुदा का काम नहीं किया जाता, घड़ी देखकर प्रभु की सेवा नहीं की जाती है। और ना ही कोई आपको जो आपका अपना काम है, ना ही आपको हमेशा बस घड़ी दिखानी चाहिए, सर 6 बज गए मेरे को जाना है। ऐसे लोग जो दुकानों में काम, मेरे जिंदगी में ऐसा हुआ है, जो दुकानों में काम करते हैं उनको हमेशा, या दफ्तरों में कहीं पे भी काम करते हैं उनको हमेशा घड़ी दिखती है। 6 बजे उनके अंदर कुछ होने लगता है, सच में शरीर में कुछ होता है, बॉडी के अंदर कुछ होता है। मैंने तो कईयों की बॉडी के अंदर नोट किया है कुछ हो रहा है इस आदमी को अभी, क्यों अभी टाइम हो रहा है। लेकिन जब वही आदमी अपना खुद का बिजनेस खोलेगा, जब वही आदमी अपना खुद का दफ्तर खोलेगा, तो उसकी पत्नी उसको रात को 12 बजे बोलेगी तो घर कब आएगा। मैं आपको क्या बोलना चाहता हूं कि चाहे आप बिजनेस करो, चाहे आप जॉब करो, अपना काम जिम्मेदारी से करो, दफ्तर के अंदर भी और चर्च के अंदर भी। जितने लोग यहां पे सेवा करते हैं, परमेश्वर जानता है कि आप नौकरी करते हो और सेवा भी करते हो। हर एक मसीही को अपना जीवन ऐसे जीना चाहिए, ये जानते हुए मैं 2 नौकरियां कर रहा हूं। सारे बोलो मैं 2 नौकरियां कर रहा हूं। सारे बोलो मैं 2 नौकरियां कर रहा हूं। एक आपकी वो नौकरी जो आप अपने पैसा कमाने के लिए करते हो, एक आपकी ये नौकरी चर्च के अंदर जो आप प्रभु का राज्य लाने के लिए काम करते हो। ये माइंड में लेके चलना है, मैं 2 जॉब्स कर रहा हूं। और जो 2 जॉब्स नहीं कर रहे, मेरी तरह जो चर्च में ही काम कर रहे हो, मेरा जीवन दो नौकरी वाला जीवन दिखना चाहिए आप लोगों को। क्योंकि मैं दफ्तरों में तो अब नौकरी पहले करता था, अब नहीं करता, तो मुझे अब मेरे जीवन को इस प्रकार जीना है, प्रभु मैं तो पूरा ही तेरा हूं। तो चाहे हम नौकरी करें, चाहे हम सेवकाई करें, चाहे हम दोनों, चाहे हम फुल टाइम सेवा करें, चाहे हम नौकरी के साथ करें, हम प्रभु की सेवा के लिए समर्पित हैं और अपने अपने कामों के लिए भी समर्पित हैं। जीत हमारी है यदि हम उत्साह के साथ काम करेंगे और जिम्मेदारी के, सॉरी, उत्साह के साथ प्रार्थना करेंगे। पढ़ो सारे मिलके पढ़ो, क्या आप लिखा हुआ सब पढ़े। जीत हमारी है यदि हम उत्साह के साथ प्रार्थना करेंगे और जिम्मेदारी के साथ काम करेंगे। फिर परमेश्वर ने कहा, मूसा इसको तू एक स्क्रोल के ऊपर लिख दे ताकि सब लोग जान ले और यहोशू भी जान ले, क्योंकि मैं अमालक के लोगों को उनका नाम हमेशा के लिए धरती पर से मिटा दूंगा। फिर मूसा ने एक वेदी बनाई और उस पर लिखा, परमेश्वर मेरा। 16 पढ़ो, 15 पढ़ो।
और मूसा ने एक वेदी बनाई और उसका नाम रखा यहोवा निस्सी।
यहोवा निस्सी, हम वो गीत गाते हैं, तू यहोवा निस्सी है, तू हमें जीत देता।
यहोवा निस्सी का मतलब परमेश्वर जीत देने वाला। यहां पर प्रभु के लोग युद्ध में थे, किसने जीत दी? परमेश्वर ने जीत दी। परमेश्वर ने क्यों बोला तू इसको लिख? क्यों मूसा ने वहां पे वो लिख दिया? यहां पे मैं खत्म करना हूं, ये मेन बात है, मेन बात है, ध्यान से सुनिएगा। क्योंकि परमेश्वर चाहता है कि जब यहोशू युद्ध के मैदान से वापस आए तो कहीं यहोशू को ऐसा ना लगे देखो मैं कितना अच्छा योद्धा हूं, क्योंकि युद्ध परमेश्वर का है, परमेश्वर लड़ता है, वो शक्ति देता है, वो जीत देता है। इसलिए चाहे सामने देखें, ultimately all victory comes from God, Hindi में लिखा हुआ है, सब विजय परमेश्वर की ओर से आती है। क्या प्रभु के लोग, इज़राइल के लोग समेत देखें सारे, क्या प्रभु के लोग इसलिए जीते क्योंकि यहोशू के पास बड़े अच्छे मसल्स थे, या मूसा की प्रार्थना की वजह से जीते? नहीं, वो तो है, प्रार्थना में शक्ति है, लेकिन क्या मूसा की प्रार्थना की वजह से जीते? मूसा की जगह कोई और होता तो तब भी काम हो जाता। प्रार्थना, बस प्रार्थना, व्यक्ति मायने नहीं रखता। तो प्रभु सिखाना चाहता है तू लिख दे। आमतौर पे क्या होना चाहिए, युद्ध जीत लिया, चलो भैया अभी बहुत दूर है इज़राइल नगर, इज़राइल देश, निकलो आगे चलो। प्रभु ने वहां पे पॉज कर दिया और कहा कि ये मेरी महिमा की लड़ाई है। इसीलिए सब विजय परमेश्वर की ओर से आती है, इसलिए सारी महिमा परमेश्वर को मिलनी चाहिए, ना प्रार्थना करने वाले योद्धाओं को और ना मैदान में जाकर लड़ने वाले योद्धाओं को। दोनों में से कोई हीरो नहीं बनेगा। ना प्रार्थना वाला मूसा हीरो बनेगा, ना लड़ाई करने वाला यहोशू हीरो बनेगा। हीरो बनेगा तो हमारा परमेश्वर बनेगा। हालेलुया। तभी यहां पे because परमेश्वर ने कहा, उसने कहा, परमेश्वर की वाणी, because hands were lifted up against the. अच्छा हिंदी पढ़ते, मैं भूल गया कि मैं हिंदी में बोल प्रचार कर रहा हूं, सॉरी। हिंदी पढ़ना 15 और 16।
और मूसा ने एक वेदी बनाई और उसका नाम रखा यहोवा निस्सी। और उसने कहा, यहोवा ने शपथ खाई है, यहोवा पीढ़ी से पीढ़ी तक अमालेक के विरुद्ध युद्ध करता रहेगा।
हाँ, हालेलुया। क्योंकि लोगों ने परमेश्वर के खिलाफ हाथ उठाए थे। जब अमालेकी लोग जब परमेश्वर के लोगों से युद्ध कर रहे हैं तो वो परमेश्वर के लोगों से युद्ध नहीं कर रहे, परमेश्वर से युद्ध कर रहे हैं। इसलिए उनके लिए जंग कौन जीतता है? परमेश्वर लड़ता है, परमेश्वर जीतता है। यहीं पे खत्म करना चाहता हूं मैं कि आपकी जिंदगी में या तो प्रार्थना है कर्म नहीं है, या कर्म है या प्रार्थना नहीं है। कईयों की जिंदगी में दोनों नहीं है। लेकिन अगर आप प्रार्थना करते हो, परमेश्वर की महिमा के लिए प्रार्थना करनी है। अगर आप लड़ाई लड़ रहे हो, काम कर रहे हो, सेवा कर रहे हो, तो प्रभु की महिमा के लिए सेवा करनी है।
प्रभु की महिमा आपका दर्शन होना चाहिए। क्या आपका दर्शन सिर्फ अपनी जीत है कि मैं जीत जाऊं, बस मैं कामयाब हो जाऊं? क्या यह आपका सपना है? परमेश्वर मैं दुआ करूंगा पूरा ही ना हो। मैं बता रहा हूं मैं आपको, क्योंकि आप अगर सिर्फ अपनी जीत के लिए, अपने आप के लिए प्रार्थना करते हो तो उसमें आपका नुकसान है। परमेश्वर ने कहा ये मेरा युद्ध था, मैं लड़ूंगा और मैं अपनी महिमा को लूंगा। अगर आप प्रार्थना करते हो, आपकी प्रार्थनाएं परमेश्वर की महिमा के लिए होनी चाहिए। अगर आप सेवा करते हो, काम करते हो, लगन के साथ जो भी करते हो, मेहनत करते हो, वो किसके लिए होनी चाहिए? परमेश्वर की महिमा के लिए होनी चाहिए। इसलिए आप प्रार्थना भी करो, कर्म भी करो, कामयाबी पाओगे, लेकिन दोनों चीजें परमेश्वर की महिमा के लिए किया करो। प्रभु आप सब लोगों को आशीष दे।